नमस्कार तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एनटीए नेट के नए पाठ्यक्रम के अनुसार जो उपन्यास लगे हैं, उनको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जो पहला उपन्यास है तो वो है देवरानी जेठानी की कहानी। इस उपन्यास को यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, इसके हम प्रमुख तथ्यों को देखेंगे, उसके पश्चात जो पात्र हैं, उसके पश्चात जो उपन्यास का विषय है, उसको यहाँ पर क्रमबद्ध तरीके से देखेंगे। तो जो देवरानी जेठानी की कहानी नामक उपन्यास है तो इसे लिखा गया है पंडित गौरीदत्त के द्वारा। प्रश्न बन सकता है कि जो देवरानी जेठानी की कहानी है, इसके उपन्यासकार कौन है या इसके रचनाकार कौन है? तो वे हैं पंडित गौरीदत्त। प्रश्न यहाँ से अवश्य पूछा जाता है। तो जो दूसरा प्रश्न यहाँ से बनता है तो वो है कि जो ये उपन्यास है, इसे कब लिखा गया है? तो इसे लिखा गया है 1870 ईस्वी में। प्रश्न ये बन सकता है कि जो हिंदी साहित्य का प्रथम उपन्यास होने का गौरव किसे प्राप्त है? तो इसका जो सही उत्तर होगा तो वो होगा देवरानी जेठानी की कहानी। इसे हिंदी साहित्य का प्रथम उपन्यास माना जाता है और इसका प्रकाशन वर्ष या रचना काल है 1870। आप इसे याद रखना। आगे जो है उपन्यास के प्रमुख पात्र, इन्हें देखते हैं। पहले हैं लाला सर्वसुख, उसके पश्चात है मुंशी टिकट नारायण, आगे है हरसहाय कावली, उसके पश्चात है पार्वती, उसके पश्चात है सुखदेई, उसके पश्चात है दौलतराम, आगे है छोटेलाल, आगे है दौलतराम की पत्नी, आगे है छोटेलाल की पत्नी, आगे है नन्हे और मोहन। अब हम इनके क्रमबद्ध तरीके से इनकी चारित्रिक विशेषताओं को भी देखते हैं। जो लाला सर्वसुख है, ये मेरठ का अग्रवाल बनिया है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो देवरानी जेठानी की कहानी में लाला सर्वसुख है, ये कहाँ का अग्रवाल बनिया था? तो ये था मेरठ का अग्रवाल बनिया, इसे आपको याद रखना। आगे है ये उपन्यास का मुख्य पात्र है और घर का मुख्य सदस्य है, पूरा घर इस पर आश्रित रहता है। इसके पश्चात जो आगे मुंशी टिकट नारायण और हरसहाय कावली हैं, ये दोनों शहर के अमीर हैं और लाला सरसुख की दुकान में खरीदारी करते हैं। उसके पश्चात आगे है पार्वती, तो ये जो सरसुख की है बड़ी बेटी है। प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि जो लाला सरसुख है इसकी बड़ी बेटी कौन सी है? तो ये है पार्वती। आगे जो सुखदेई है ये लाला सरसुख की छोटी बेटी है। आपको यहाँ पर मैं इन दोनों को याद करने की ट्रिक बता देता हूँ कि बड़ी कौन है और छोटी कौन है। जैसे पार्वती है ये बड़ी है, आपको जो माँ पार्वती के तौर पर इसे याद रखना है, क्योंकि जो पार्वती बड़ी है और जो सुखदेई है ये छोटी है। इस प्रकार से आप इन्हें याद रख सकते हैं।
आगे हैं जो दौलत राम, ये सर्वसुख का बड़ा बेटा है और जो छोटे लाल है ये सर्वसुख का छोटा बेटा है। जो छोटे लाल को आप छोटा बेटा इस तरह से याद रख सकते हो। आगे देखते हैं जो ये पार्वती है, सुखदेई है, दौलत राम है और छोटे लाल है, ये सर्वसुख की चार संतानें हैं। याद रखना, प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो सर्वसुख की कितनी संतानें हैं। सर्वसुख की संतानें हैं चार, एक है पार्वती, दूसरी है सुखदेई, तीसरा है दौलतराम और चौथा है छोटे लाल। आगे है दौलतराम की पत्नी। जो दौलतराम की पत्नी है ये जेठानी है। उपन्यास में ये जेठानी का रोल अदा करती है और ये अनपढ़ भी है, बहुत झगड़ालू तरीके की है, छोटी छोटी बातों के लिए परिवार के साथ झगड़ा कर देती है। आगे है छोटे लाल की पत्नी। जो छोटे लाल की पत्नी है इसकी चारित्रिक विशेषता है कि ये उपन्यास में देवरानी का रोल अदा करती है और ये काफ़ी पढ़ी लिखी और सुशिक्षित है और परिवार में एकजुटता बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण योगदान अर्पण करती है। इसकी खूबियों के कारण जो इसकी जेठानी है अर्थात दौलतराम की पत्नी है, इसे बहुत ही ईर्ष्या महसूस करती है और इसके खिलाफ अपनी सास और ससुर को भड़काती रहती है। आगे जो पात्र हैं नन्हे और मोहन, जो नन्हे हैं ये छोटी बहू और छोटे लाल का पुत्र है, आपको इसे याद रखना है। आगे देखते हैं जो उपन्यास का विषय है उसे देखते हैं। विषय में है बाल विवाह, फिजूल खर्ची, स्त्रियों का व्यवहार, आभूषण प्रियता, बंटवारे की समस्या, शिक्षा, स्त्री शिक्षा और अंधविश्वास। उपन्यास में जो बाल विवाह की चर्चा की गई है तो बताया गया है कि किस प्रकार से उपन्यास में बाल विवाह को लेकर लोग जागरूक नहीं होते हैं और छोटी सी उम्र में ही अपने बच्चों का विवाह करवा देते हैं। इसी प्रकार फिजूल खर्ची के बारे में भी बताया गया है किस प्रकार लोग विवाह इत्यादि त्योहारों में बहुत ज़्यादा खर्च कर देते हैं। इसी प्रकार से स्त्रियों के व्यवहार को भी यहाँ पर अच्छी तरह से बताया गया गया है किस प्रकार से पूरा उपन्यास स्त्रियों से संबंधित है और स्त्री शिक्षा को यहाँ पर महत्वपूर्ण भूमिका प्रदान की गई है। आभूषण प्रियता के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है किस प्रकार छोटे छोटे बच्चों को आभूषणों से लादा जाता है, जिस प्रकार उन्हें समय आने पर मुश्किल का भी सामना करना पड़ता है। लूट लूट लोग जो होते हैं उनके लूटने के लिए तैयार रहते हैं। आगे जो उपन्यास में बंटवारे की समस्या भी बताई गई है, किस प्रकार एक स्त्री के घर में आ जाने के पश्चात घर में दोनों भाइयों का बंटवारा हो जाता है और वो दोनों अलग अलग रहने शुरू कर देते हैं। इसी प्रकार यहाँ पर शिक्षा और स्त्री शिक्षा के बारे में भी बताया गया है कि किस प्रकार से उपन्यासकार ने जो सरसुख की बेटियों को नागरी पढ़ने के लिए देव मिश्रानी के पास भेजा जाता है। इसी प्रकार अंधविश्वास को भी यहाँ पर बताया गया है उपन्यास में। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारी वीडियो का समापन हो जाता है। ये हमारा पहला भाग था। जल्दी आपके समक्ष इसका दूसरा भाग भी लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।